Dear students, आज से हम NCRT series शुरू कर रहे हैं जो कि important है सारे examinations के लिए आप किसी परिक्षा के त्यारी कर रहे हैं NCRT आपको पढ़ना बहुत जरूरी है NCRT पढ़ने का फाइदा यह होता है कि इससे आपके concept जो हैं बिल्कूर clear होता है और basic से NCRT में समझाया गया होता है हम जो है NCRT के topics आपको देंगे और जो है हम सारे topics को complete करेंगे इस वीडियो में आज हम दो subject को लेकर चलेंगे यानि भुगोल और अर्थसास्त यानि economics और geography जो हैं हमने पहले लिया है इसके लिए जो NCRT का book रहेगा वो बिल्कूर new edition वाला रहेगा क्योंकि newly edition book जो है वो market में हट जगा available है जहां पर जरूरत होगी old edition के हम आपको suggest करेंगे पर आप new edition से जो है काम चला सकते उसमें भी काफी अच्छा से cover किया है आपका concept build काफी अच्छा होगा आप बस तीन किताब पढ़े NCRT है, Lucian है और Crown है आपको भी exam pass जरूर कर लेंगे क्योंकि NCRT से आपका ये concept build काफी अच्छा होता है छोटे-छोटे चीज़ों को इसमें काफी असानी से समझाया गया और NCRT जो है वो हर जगह भी level आप कोई से भी परिक्षा के त्यारी कर रहे हो UPSC, BPSC या किसी भी state level के परिक्षा डेलबेस के कर रहे हो NCRT पढ़ना तो बिलकूल ही जरूरी है तो चलिए आज से हम topic सुरू कर रहे हैं और आपको जो है ये topics एक दिनों के अंदर करने है यानि आज है 15 फरवरी यानि आपको जिसके उपर मिलेगा practice it वो आपको मिलेगा ठीक 17 तरिक को 17 तरिक के शाम तक आपको practice it मिल जगा यानि आपके पास जो है चलिए आपको हम आज के topics देते है पहले आप ये देख लिजिए ये जो है अर्थ सास्त आप ये देख रहे है main page ये जो cover page है ये आपको कक्षा 9 यानि हम class 9 का जो है अर्थ सास्त या इकनॉमिक्स का बुक लेंगे और class 11 के लिए जोग्रफी स्टार्ट करेंगे जोग्रफी में हम कर रहे है वह हम करेंगे शुरू बहुतिक बुगोल के मुल सिधान यानि आज से हम फिजिकल जोग्रफी कर रहे है जोगि अर्थ सास्त या इकनॉमिक्स में class 9 से हम basic building block बनाएंगे अपना एकनॉमिक्स समझना काफी कठीन होता है कई लोह के लिए लेकिन आप इसके through NCRT के थ्रू काफी इसको असानी से समझ लेंगे तो चलिए हम आपको topics देते हैं पहला जो है हम ले रहे हैं बहुत तिक भुगोल के मुखे सिधान जो की class 11 का new NCRT है NCRT class 11 का जोगरफी का भुगोल का हमने किताब लिया है जो इंग्लिस मीडियम वाले हैं वो इंग्लिस का किताब ले सकते हैं पड़ हम यहां हिंदी मीडियम को लेके चल रहे हैं चुकि अधिकास विद्यार्थी हिंदी मीडियम से गाउं से दूर दूर के विद्यार्थी जिनको जो है हिंदी मीडियम से जिनके पास संसादन उपलवद नहीं है उनके लिए है इसमें आज हम करेंगे इससे पहले आपको दिने से पहले हम आपको सलेवस बता दें NCRT का NCRT में जो हम आपको करना है हम कबर करेंगे कम से कम टोटल 15 चप्टर बहुल में जो कि NCRT 11 क की बात कर रहे हैं जो आप इसको करेंगे तो आपको इस NCRT में प्रित्वी भूगा कृतियां जलवायू जल यानि महासागर और प्रित्वी पर जीवन यह सारी चीजों को हम कबर करेंगे काफी इंपॉर्टेंट है इससे आपको प्रश्ट कहीं किसी एक्जाम मिल जाएग आप UBSI के पर उठाई है किसी स्टेट लेवल का उठाई है या फिर आप अगर बिहार ESI, SI या CGL की परिक्षा की बात करें तो चलिए आज हम टापक लेते हैं आपको करना है पहले चैप्टर 2 यानि प्रित्वी की उत्पत्ति एवं विकास यह पेज नमबर 16-20 में आपको दिखाई देगा जब आप इस चैप्टरों करेंगे काफी महत्पोन चैप्टर है आपको इसको अराम से पढ़ना है ज्यादा टाइम नहीं रहेगा चार या पाच पढ़ना होता है इसमें आपको दिखाई देगा कि प्रित्वी की उत्पत्ति कैसे हुए आपको इसमें ने आपको दिखाई देता है जब आकास गंगा की जब निर्मान हुई तो उसके सुरुवात में हैरोजन के हैरोजन कैस से जो है क्या हुआ था विशाल बादल बना था जैसे जिसे ने नेबूला कहा गया था यह सारे चीज़े आपको दिखाई देंगे आपको इसको अच्छे से करना है क्लास 11 का जोगरफी एंसी आटी हम बार बार रिपीट कर रहे हैं आप नियू वाली एंसी आटी पुस्तक जरूर खाहिए लें मार्केट में यह इसलिए अवलेवल है नहीं तो आप ऑनलाइन डाउलोड भी करके पढ़ सकते हैं आपको चेप्टर टू करना है पि पालंपूर गाओं की कहानी है इसमें कुल चार चेप्टर है जो कि हम आसा करते हैं कि आपको इस हफ्ते में ही इस वीक में हम एकनॉमिक्स कंप्लीट करने क्लास 9 का उसके बाद हम क्लास 10 और 11 का और 12 का एंस एकनॉमिक्स करेंगे हमारा टार्गेट एकनॉमिक्स को कंप्ली पूजी क्या होती है। या बहुमी के किसी एक टुकरे में उपज़ बढ़ाने की सबसे सामान प्ड़नाली है। तो काफी अच्छा चप्टर है, आपको इसमें दिखाई देगा कि 1960 के दसक क्यांत में हरित क्रांती ने भारती के सानों को अधिक उपज वाले भी जो यानि HYV के द्वारा गेहूं और चावल की खेती को करने के तरीके सिखाये थे यह सब चीज़े आपको देखना है, बहुत easy language में समझाये गया, आप इसको देखिए और complete केजिए इन सब topics को आपको एक दिनों के अंदर करना, भी हम दो chapter, दो subject लिकर चल रहे हैं, भूगोल और अर्थ्रास्त भूगोल के लिए जोग्रफिक लिए class 11th का और economics के लिए class 9th का हम करेंगे, आपको इन सब को एक दिनों के अंदर करना है, उसके बाद आपको इसके उपर practice मिलेगा आप ध्यान से पढ़ाई कीजी, NCRT की, NCRT सिरीज के सुरुवात करें, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप मारे साथ अगर बने रहेंगे, तो आपका NCRT साड़ा complete हो जाएगा आपको जो है, जब आप इस topics को पढ़ें, तो कोशिस करें, एक छोटे-छोटे notes जरूर बना लें, कैसा करने से आपका NCRT का division एक समय पे हो पाएगा, और आपका जो है, examination में कोई भी प्रस्ट नहीं छोटेगा थैंक यू, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज इसको शेयर और सब्सक्राइब चरूर करें, थैंक यू, ठेक क्या